स्वागत है आपका पंकी पैक्ट्स में आजकल लोग वजन कम करना, डियावेटीज से बचना और स्वस्थ रहना चाहते हैं परन्तु बहुत सारे प्रोसेस्ट कार्बोहईडरेट और जंक फूट्स में रिफाइंड सुगर की मात्रा होती है जो पूरे सरीर में सुजन पैदा करती है, समय के साथ जंक फूट्स ज्यादा खाने से कई तरह की स्वास्थ समस्या हो सकती है जैसे डियावेटीज, मोटापा, गठिया, आखों की समस्या, हार्ट अटेक, स्ट्रोक और भी बहुत कुछ आज इस वीडियो में हम आपको सर्वत्तम आठ आहार के बारे में बताएंगे जिन में न के बराबर सुगर और कार्बो हाइडरेट होता है जिसके सेवन से आपको बहतरीन पोशक तत्तो प्राप्त होते हैं जिससे सरीर सेहत मंद बना रहता है तो आईए जानते हैं उन आहार को नमबर वन फूल गोभी यह एक बहुमुखी सबजी है जिसमें विटामिन C, विटामिन K, फोलेट की प्रचूर मात्र होती है इसके एक कप में मात्र 5 ग्राम कार्ब्स होता है यह सबजी वटन घटाने के लिए महत्तपूर्ण होती है क्योंकि इनमें फाइबर और विटामिन B, फाइटो नूट्रियेंट्स और एंटी आक्सिडेंट प्रचूर मात्रा में होता है नमबर टू अंडा इनमें कार्बो हाइडरेट्स की मात्रा काफी कम होती है एक अंडा में 0.6 ग्राम कार्बो हाइडरेट होता है और स्वास्थ वर्धक पोशक तत्तों की वृष्टित संखला होती है यदि आप दिन में 2-3 अंडे का सेवन करते हैं तो यह आपके मस्तिस्क के पावर को बढ़ाता है आँखों की रोशनी कम होने की दर को कम करता है इसमें पाये जाने वाला कोलीन लीवर के फैट को तोड़कर वजन घटाने में आपकी मदद करता है अंडे में विटामिन D की अच्छी मातरा होती है जो ब्लड वेसल्स को सक्रा करने वाले हार्मोन को ब्लक करने का कारी करता है इससे बलड पूरे सरीर में अच्छे से प्रवावित होता है यह एक सबसे हेल्दी पेपदार्थ है क्योंकि इसमें कार्बोहाइडरेट और सुगर नहीं होते ग्रीन टी के सेवन से हिर्दाय रोग, निरोजी डनरेटी रोग, मोटापा और डियाबेटीस के जोखिम कम होते हैं इसका एंटी इंफलेमेंटरी गुन सरीर को सेहत मन बनाता है क्योंकि ग्रीन टी में एपिगेला केटेचिन 3 गेलेट प्रचूर मातरा में पाया जाता है जो एक प्रकार का एंटी आक्सिडेंट है यह कोसिकाओं को साइटो काइनेस बनाने से रोगता है जिसे से सूजन कम होती है नमबर फोर ब्रोकली एक कप ब्रोकली में मातर 6 ग्राम कार्बो हैड्रेट पाया जाता है यह काफी स्वादिस्ट क्रूसी फेरस सबजी होती है इसे आप उबाल कर सेवन करने पर यह आपके ब्लट सुगर लेवल को कंट्रोल करने का कारी करता है क्योंकि इसमें विटामिन C, विटामिन K और फाइबर की प्रचूर मातरा पाया जाती है साथ ही इसमें कैंसर से लड़ने वाले प्लांट कंपाउंड पाया जाते है नमबर फाइब पनीर पनीर आपके आहार में प्रोटीन, कल्सियम और हल्दी फैट प्राप्त करने का बेहतरीन विकल्प है इसमें महत्तपूर्ण विटामिन और मिनरल्स जैसे विटामिन A, विडामिन B12, फासफोरस, जिंक और राइबो फ्लेविन होते हैं जो रेड ब्लड सेल्स और DNA के निर्मान के लिए जरूरी होते हैं प्रती आंस पनीर में 0.7 ग्राम कार्बो हाइडरेट होता है एक मोटे टुकडे पनीर में आपको उतने पोसक तक्त प्राप्त होते हैं जितने एक गिलास दूध में मिलते हैं नमबर 6 एवोकाडो एक एवोकाडो में लगभग 12 ग्राम कार्बो हाइडरेट होता है यह एक अनूठा फल है जिसमें अनसाचुरेटेट फैट की उच्च मात्र होती है इस फल में फाइबर, पोटेसियम, मेगनिसियम और विटामिन सी, विटामिन ए, विटामिन के भी उच्च मात्र में पाया जाता है इन सभी पोसक तक्तों के कारण एवोकाडो, हिर्दय स्वास्त, वो बालों के स्वास्त को बढ़ावा देता है जिसे बीटा सिस्टो इस्टरॉल कहते हैं इसमें पाये जाने वाले फाइटो न्यूट्रियेंट्स जेट से लिूटीन आँखों को स्वस्त बनाता है हाई फाइबर के कारण यह सरीर की पूरी सफाई करता है इसे खुबानी भी कहा जाता है एक खुबानी में मात्र चार ग्राम कार्बो हाइड्रेट होता है यह विबिन्द खनीज और विटामिन्स का बेहतरीन स्रोथ है जिसमें प्रमुकृप से विटामिन A, विटामिन C, विटामिन D, फाइवर प्राप्त होते हैं इस फल में मिठास होने के बाद भी काफी कम सुगर होती है इसलिए यह डियाबिटीज में भी फाइदे मंद होता है नमबर एट ककड़ी एक कप ककड़ी में मात्र चार ग्राम कार्बो हाइड्रेट होता है यह काफी लोगपृरी सबजी है इसमें भरपूर मात्र में पानी और विटामिन के और कई महत्पूर निउट्रियन्स पाया जाते हैं जो आपके सरीर में पानी की कमी नहीं होने देते इम्यून सिस्टम को बूस्ट करते हैं और चमचमाती तचा परदान करते हैं अता इन जीरो कार्बो हाइडरेट जीरो सुगर वाले आहार को अपनी डाइट में जरूर सामिल करें एवं इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि इसी प्रकार के वीडियो आपको मिलते रहें